अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं मेरे प्यारे भाइयों, खैरियत से हैं आप लोग। अभी इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की ज़रूरी अपडेट, ख़ास करके जो भी लोग इंडिया से सऊदी जा रहे हैं और आपने क्वारंटाइन पैकेज लिया है तो उसके बारे में, क्योंकि सऊदी अरब ने इन सब चीज़ों के पे पाबंदी हटा दी है, क्वारंटाइन नहीं करना है, पीसीआर टेस्ट की भी ज़रूरत नहीं है। और भी बहुत सारी बातें हैं जिसमें एक इम्पोर्टेंट बात यह है कि अब सऊदी अरब में कोरोना रिपोर्ट नहीं बताया जाएगा। तो वीडियो को इन तक देखिएगा, मैं न्यूज़ नहीं बनाता आज, लेकिन अभी मैं लेट वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी है आप सबके लिए। क्या पता अगर मैं लेट हो गया तो शायद आपका पैसा फंस जाएगा, सच बता रहा हूँ, आपका पैसा फंस जाएगा। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं मेरी वीडियो को तो पहले शेयर कर दीजिए, जो भी लोग सफ़र कर रहे हैं उनको ये वीडियो की सहूलियत से हेल्प हो जाएगा और उनका पैसा फंसने से बच जाएगा, क्योंकि कोई भी ट्रैवल एजेंट पैसा लेने के बाद वापस नहीं करते हैं, समझ रहे हो। वो आपको घुमा फिरा करके इधर से उधर से काट कूट करके और आपको फिर भेजेगा आगे। तो आज की न्यूज़ में सबसे पहले मैं आपको शेयर करना चाहूँगा, जैसे कि आपको पता है कि जब से कोरोना आया सऊदी अरब के अंदर और पूरे दुनिया में, तो कोरोना की रिपोर्ट हर दिन शेयर की जाती थी। तो सऊदी अरब के हेल्थ मिनिस्टर का बयान है जिसमें ये कह रहे हैं कि अब कोरोना केस का रिपोर्ट अब नहीं बताया जाएगा। तो सऊदी के हेल्थ मिनिस्टर जिनका नाम है डॉक्टर अब्दुल अली, तो उनका कहना है कि अब सऊदी अरब में कोविड नाइन्टीन का आखिरी केस का रिपोर्ट अब बता दिया गया कल तक, और आज आखिरी प्रेस कॉन्फ्रेंस है। इसके बाद मैं कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करूंगा और ना ही कोई कोरोना की रिपोर्ट की अपडेट दी जाएगी। मतलब अब कोई भी कोविड नाइन्टीन केस का सऊदी अरब में रिपोर्ट नहीं बताया जाएगा। मतलब आज आखिरी था, ख़त्म, अब नहीं बताया जाएगा। और इस इन्होंने ये भी कहा है कि मास्क को अपना दोस्त बना लीजिए लाइफ टाइम, आप अपनी सेफ्टी आपके हाथ में है। अब कोई भी इस बारे में मैं अब कोई प्रेस, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करूंगा। अगली अपडेट जो है आपको मैं शेयर कर रहा हूं, सऊदी गवर्नमेंट आपको पता है कि हर चीज़ पर ध्यान रखती है, तो इनको पता चल गया कि बहुत सारे ट्रैवल एजेंट, बहुत सारी एयरलाइंस ने जो क्वारंटाइन पैकेज का सिस्टम बनाया है, चाहे वो सऊदी एयरलाइंस हो या जितने भी एयरलाइंस है, उन्होंने सऊदी अरब में आने के लिए तीन दिन हो या पाँच दिन का क्वारंटाइन पैकेज बेच रही थी टिकट के साथ में। तो आज से ही नियम लागू हो गया, चेंज हो गया, क्योंकि क्वारंटाइन अब करने की ज़रूरत नहीं है। गवर्नमेंट की तरफ से बताया गया है कि न तीन दिन का ना पाँच दिन का, ना ही पीसीआर टेस्ट कराने की ज़रूरत है। तो जितने लोगों ने पुराने टिकट में एडवांस बुकिंग करा रखी है क्वारंटाइन पैकेज का, तो यहाँ पर इन्होंने एक सर्कुलर जारी किया है। उस सर्कुलर में वही सात शर्तें, जो शर्तों के बारे में मैंने आपको पहली वीडियो में बता रखा है, आपने मॉर्निंग वाली वीडियो देखी होगी जो मैंने अपलोड किया था, तो वो दोबारा रिपीट करना यहाँ पर कोई फ़ायदा है नहीं।
तो वो बोल रहे हैं जितने भी एयरलाइंस वाले हैं सभी को रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जितना हो सके जल्दी सभी लोगों का क्वारंटाइन पैकेज का पैसा लौटा दीजिए, क्योंकि अब हम सऊदी अरब में किसी का भी कोई क्वारंटाइन नहीं कर रहे हैं, अब सब नॉर्मल हो चुका है यहाँ पर। तो आपका अगर पैसा फंस चुका है क्वारंटाइन में तो ट्रैवल एजेंट को बोलिए कि भाई मेरा पैसा वापस कीजिए, मुझे क्वारंटाइन पैकेज अब नहीं लेना है, क्योंकि सऊदी अरब में क्वारंटाइन करने की ज़रूरत नहीं है। जी नहीं है तो नहीं है। अगर वो आपको पढ़ा लिखा रहा है, दो चार आदमी को साथ लेकर के जाओ, इसके बाद आप उनको पढ़ा लिखाओ, क्योंकि अनाउंसमेंट हो चुका, सब कुछ हो चुका, तो मुझे ना दुबई से जाना है वाया होकर के, ना मुझे क्वारंटाइन करना है, मुझे डायरेक्ट सऊदी अरब भेजिए, मेरा वीज़ा है, मेरा टिकट है, डायरेक्ट सऊदी अरब भेजिए, मेरे को कोई भी क्वारंटाइन नहीं करना है, गवर्नमेंट की तरफ से बता दिया गया है, ठीक है। तो आप लोगों का पैसा फंस रहा होगा, इसलिए मैं यहाँ पर ये अपडेट शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि मैं अगर लेट हो गया तो सच में आप लोगों का ये पैसा फंस जाएगा। बाद में आपको ज़्यादातर पहले बता देते, मैंने मॉर्निंग में भी इस बात का जिक्र किया था, अब बहुत सारे लोगों को मैंने ब-, बोल भी दिया था, तो comment में सब लोगों ने कहा माशाअल्लाह जावेद अच्छा किया आपने बता दिया। तो अब ना तो आपको पीसीआर कराने की ज़रूरत है सऊदी अरब आने के लिए, ना क्वारंटाइन पैकेज लेने की ज़रूरत है। तो जितने भी एजेंसीज़ हैं, जितने भी फ़्लाइट्स वाले हैं, सभी को आगाह कर दिया गया है सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से कि सभी का पैसा वापस कर दिए। खास करके जो उड्डयन मंत्री हैं सऊदी अरब के, उन्होंने ट्विटर में बयान जारी किया है और कहा है कि ना पीसीआर करने की ज़रूरत है, ना क्वारंटाइन करने की ज़रूरत है। सभी एयरलाइंस से रिक्वेस्ट है कि अपना अपना क्वारंटाइन पैकेज का जो पैसा है उसको रिटर्न कीजिए, जिधर से भी जो भी लोग हैं किसी भी देश से सऊदी अरब पहुँच रहे हैं उनका। तो ये न्यूज़ ज़रूरी थी आप सबको बताना। वीडियो शेयर कर दीजिए यार, आप लोग वीडियो शेयर नहीं करते हो, दूसरे तक पहुंचा देंगे तो क्या हो जाएगा, पहुंचा दीजिए ना कॉपी करके वीडियो के लिंक तो शेयर कर दीजिए। अगली अपडेट मैं आपको शेयर करूंगा, ये स्पेशली गैर मुल्की के लिए है। क्या वे विदेशी जिन्होंने एक कोरोना की दवा लगाई है या दवा लगाई ही नहीं है, तो क्या वो सऊदी अरब जा सकते हैं? तो यहाँ पर इनका कहना है, डॉक्टर तलाल अल सलहो का कहना है कि सऊदी अरब में आने वाले ऐसे कोई भी आदमी आ सकता है जिन्होंने वैक्सीन लगाई है या नहीं लगाई है, वो आ सकते हैं और उनको अब सीधा सीधा वैक्सीन लगाया जाएगा, अब तो क्वारंटाइन भी नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो अब सऊदी अरब आना और जाना आसान हो गया है, जी आसान हो गया है। इसके साथ ही एक और अपडेट मैं आपको शेयर करूंगा, रमज़ान के महीने का परमिट, उमरा परमिट, जी उमरा परमिट आपको लेना पड़ेगा। उमरा परमिट का नियम ख़त्म नहीं हुआ है, हालांकि फुल कैपेसिटी के साथ माशाल्लाह आज मगरिब की नमाज़, एशा की नमाज़, फ़ज्र की नमाज़ पढ़ी गई सऊदी अरब के अंदर, मस्जिदों में भी पढ़ी गई अल्हम्दुलिल्लाह। मस्जिद में आप लोगों ने नमाज़ पढ़ा ही होगा। तो रमज़ान का जो है आपको उमरा परमिट जारी होना शुरू हो चुका है और आप अभी उमरा परमिट ले सकते हैं रमज़ान का अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी नमाज़ वगैरह पढ़ने के लिए आपको कोई परमिट की ज़रूरत नहीं है। मक्का और मदीना में अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ पहले की तरह ही नॉर्मल है। और लास्ट बात, जो भी भाई बोल रहे थे comment में, जावेद भाई अब तो तवाकलना की ज़रूरत नहीं है, देखिए, मास्क और तवक्कलना परमानेंटली आपको ज़रूरत है, ये आपके ऊपर है कि मास्क लगाते हो या नहीं लगाते हो, लेकिन जिस जगह पे मास्क की ज़रूरत है मास्क लगाइए, आपकी सेफ्टी की बात है अगर आप बाहर देश में हो तो ख़ास करके। और तवक्कलना हर एक जगह पर ज़रूरत है। तवक्कलना के बगैर कोई भी आपको दुकानों में एंट्री नहीं करने देगा, मॉल में एंट्री नहीं करने देगा, ये ध्यान रखिएगा। तवक्कलना कंपलसरी किया गया है। जो अपडेट रहेगी मैं वही आपको बताऊंगा। और जो ऑनलाइन फॉर्म हम भरकर सऊदी अरब से इंडिया आते हैं और जो ऑनलाइन फॉर्म जो भर के सऊदी अरब आते हैं एमओएच की वेबसाइट का, वो भी भरना है, उसका जिक्र यहाँ पर नहीं किया गया कि नहीं भरना है, ठीक है। अगर आएगा ऐसा कोई अपडेट मैं आपको बताऊंगा। अब आपको मैं इस वीडियो में बोल दूं कि अब ना तो कोरोना की अपडेट है, ना भी कुछ बचा रह गया सऊदी अरब की न्यूज़ में। चैनल अपने तो सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा आप जहां पर भी देख रहे हैं, क्योंकि ये वीडियो से किसी भी भाई का पैसा फंसने से बच जाएगा, ठीक है। दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।